ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम Sairbeen। ये प्रोग्राम आप हर रोज़ रात आठ बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर सुन सकते हैं।
सनीचर 12 अक्टूबर के Sairbeen से जावेद चौधरी का सलाम। Jabalia पर इसराइली फजाई हमलों में 20 अफराद हलाक। मोदी हमेशा के लिए इख्तदार में नहीं रहेंगे। कश्मीर के इलेक्शन में फतेह के बाद उमर अब्दुल्ला का आर्टिकल 370 की बहाली का मुतालबा।
My own uh, suggestion or my own word of advice to the incoming government would be that the first business of the cabinet should be to pass a resolution asking for statehood to be restored to Jammu and Kashmir.
Khyber में पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का जिरगा शुरू। दूर दराज से आए शुरका के लिए खैमा बस्ती तैयार।
اوس هم حکم وشي ولا د دې خاورې نه چې د چا هم استل غواړي پنځه ګنټې ټایم یې نه پې لګي. په دې.
पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से पांच आईपीपी से मुआहिदों से खात्मे के बाद क्या आवाम के लिए बिजली की कीमत कम होगी?
इस पे जो है ना विक्ट्री लैप लेने की ज़रूरत नहीं है, इस पे लुडियाँ डालने की ज़रूरत नहीं है।
पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत में 15 अक्टूबर को एससीओ के इजलास के दौरान तहरीक इंसाफ का डी चौक पर एहतजाज का ऐलान। हुकूमती वुज़रा का सख्त रद्द अमल।
पाकिस्तान को जो है हम किसी एक शख्स का या उसके हवारियों का हॉस्टेज नहीं बनने देंगे, यरगमाल नहीं बनने देंगे।
अमन का नोबेल इनाम हिरोशिमा नागासाकी की एटम बॉम्ब हमलों में जिंदा बच जाने वालों की तंजीम के नाम। मगर क्या कोई ऐसा भी है जिसने ये इनाम लेने से इनकार किया हो?
The Norwegian Nobel Committee has decided
A grassroots movement of atomic bomb survivors from Hiroshima and Nagasaki won the Nobel Peace Prize on Friday.
Nihon Hidankyo.
मसनूई ज़िहानत के गॉडफादर जिन्हें मशीनों के इंसानों से ज़हीन होने का खौफ है, उनके लिए फिजिक्स के शोबे में नोबेल प्राइज का ऐलान।
To award the 2024 Nobel Prize in Physics to John Hopfield, Princeton University, USA, and Geoffrey Hinton, University of Toronto, Canada, For foundational discoveries and inventions that enable machine learning with artificial neural networks.
सौ अरब डॉलर से ज़्यादा आमदन वाली टाटा कंपनी के नए सरबराह कौन बने हैं? और हवाई जहाज़ बनाने वाली कंपनी बोइंग सत्रह हज़ार मुलाजमतें क्यों ख़त्म कर रही है? मजीद ये कि बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली और लापता बलोचों के लिए एहतजाजी मार्च की क़यादत करने वाली माह रंग बलोच के ख़िलाफ़ मुकदमा क्यों दर्ज किया गया है?
सात अक्टूबर को सबसे पहले जब मैं न्यूयॉर्क जा रही थी, मुझे रोका गया इलीगली और अभी तक मुझे रीज़न नहीं बताया गया है और उसके बाद हमला किया गया हम पर।
फटे पुराने कपड़ों से डिज़ाइनर मसनूआत बनाने वाली पाकिस्तानी बहनों ने कैसे आलमी शोहरत हासिल की? और ये भी कि सुई की नोक से भी छोटा मक्खी का दिमाग, जिससे मिलने वाले राजों ने साइंसदानों को हैरत में मुब्तला कर दिया। ये सब कुछ और बहुत कुछ आज के Sairbeen में शामिल है, मगर सबसे पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। खबर रसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक तिब्बी अमले ने बताया है कि जुमे की रात Jabalia पर किए जाने वाले इसराइली हमलों में कम अज कम बीस अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हुए हैं। मेडिसिन सांस फ्रंटियर का कहना है कि Jabalia पनाह गुज़ीन कैंप में हज़ारों अफराद फंसे हुए हैं। एक्स पर एक पोस्ट में एम एस एफ के प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर सारा यो का कहना है कि किसी को भी अंदर या बाहर जाने की इजाज़त नहीं है। कैंप में फंसे एम एस एफ के ड्राइवर हैदर का कहना है कि मैं यहाँ रुकने पर खौफ ज़दा हूँ और यहाँ से जाने से भी डर रहा हूँ। इसराइली अफवाज ने एक हफ्ता कबल इस इलाके में कार्रवाई का आगाज़ किया था, जिसका मकसद हमास को दोबारा मुनज़्ज़म होने से रोकना है। खबर रसा इदारे रॉयटर्स के मुताबिक जुमे के रोज़ गजा की पट्टी में इसराइली फ़ौज के हमलों में इकसठ अफराद हलाक हुए हैं। गजा की वजारत सेहत ने अस्पताल में ईंधन की फौरी फराहमी का मुतालबा किया है। गुज़िश्ता रोज़ गजा में हमास के ज़ेर इंतज़ाम वजारत सेहत की जानिब से Jabalia पनाह गुज़ीन कैंप के कमाल अदवान अस्पताल में इंतहाई निगहदाश्त यूनिट के लिए ईंधन की फौरी दरख्वास्त की गई थी। टेलीग्राम पर एक पोस्ट में वजारत सेहत ने कहा है कि इसे बहुत देर होने से पहले ज़ख्मियों और बीमारों की ज़िंदगियां बचाने के लिए ईंधन की ज़रूरत है। इस हफ्ते के अवाइल में फ़लस्तीनी तिब्बी अमले ने कहा था कि उन्होंने कबल अज़ वक्त पैदा होने वाले बच्चों और दीगर मरीज़ों को अस्पताल से दूर करना शुरू कर दिया है, क्योंकि इसराइली फ़ौजियों और टैंकों ने इसे घेरे में ले रखा है। वजारत सेहत ने शुमाली गजा के इलाके Jabalia में इसराइल के ताज़ा तरीन हमलों पर अभी तक कोई तबसरा नहीं किया है। इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में दस बरसों बाद मुनक़्क़िद होने वाले इंतखाबात में नेशनल कॉन्फ्रेंस बयालीस नशिस्तें जीत कर सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी है और कांग्रेस से इत्तेहाद के सबब हुकूमत बनाने की तैयारी कर रही है। कांग्रेस इन इंतखाबात में छह नशिस्तें जीतने में कामयाब हुई है। ख्याल है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की पार्लिमानी पार्टी के सरबराह उमर अब्दुल्ला दूसरी मरतबा इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के वज़ीर आला मुंतखब होंगे। बीबीसी के नामा निगार राघवेंद्र राव को दिए गए इंटरव्यू में इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के मुमकिना वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि नई दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की हुकूमत के होते हुए आर्टिकल तीन सौ सत्तर की बहाली मुमकिन नहीं है। उनका कहना है कि मैंने हमेशा कहा है, पिछले पाँच सालों से मैं कहता आया हूं कि ये उम्मीद करना कि जिन लोगों ने हमसे आर्टिकल 370 छीना वो लोग हमें इसे वापस दे देंगे, ये तो बेवकूफ़ी है। मुल्क में कभी ना कभी तो हुकूमत बदलेगी, कभी ना कभी तो नई हुकूमत आएगी और ऐसी हुकूमत आएगी जिसके साथ बैठकर हम कम से कम बात कर पाएंगे। ख्याल रहे कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने अगस्त 2019 में इंडियन आइन से आर्टिकल 370 को हज़फ कर दिया था, जिसके तहत इसके ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर को नीम खुद मुख्तार हैसियत और खसूसी इख्तियारात हासिल थे। इस शिक के ख़ात्मे के बाद इंडिया के तमाम मरकज़ी कवानीन रियासती असम्बली की मंजूरी के बगैर कश्मीर में नाफिज हो गए थे। उमर अब्दुल्ला मुल्क में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत का हवाला देते हुए कहते हैं कि ये हमेशा के लिए तो इख्तिदार में नहीं रहेंगे। ये तो बीजेपी वाले भी मानते हैं कि वो हमेशा के लिए हुकूमत में नहीं रहेंगे, कभी ना कभी तो उन्होंने हारना होगा। इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बीजेपी ने जम्मू के इलाके में उनतीस नशिस्तें जीती हैं, जबकि नब्बे अरकान पर मुश्तमिल असम्बली में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के पास अड़तालीस नशिस्तें हैं। लेकिन उमर अब्दुल्ला कहते हैं कि ये वो असम्बली नहीं है जिसका हमें हक है, ये आर्जी असम्बली है और इस असम्बली के ज़रिए हम उस असम्बली तक पहुंचेंगे जिसका वादा हमसे इस मुल्क के वज़ीर आज़म ने हमारे साथ किया है। उन्होंने कहा है कि जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस मिलेगा और हम इसके इंतज़ार में हैं। उमर अब्दुल्ला ने मजीद कहा कि हुकूमत बनने के बाद काबीना के पहले इजलास में पहली करारदाद यही मंजूर होनी चाहिए कि जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस मिले।
My own, uh, suggestion or my own word of advice to the incoming government would be that the first business of the cabinet should be to pass a resolution asking for statehood to be restored to Jammu and Kashmir.
याद रहे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस बरसों से मसला कश्मीर के हल के लिए पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुज़ाकरात की हामी रही है। पाकिस्तान में रवां महीने शंघाई ताउन तंजीम यानी एस सी ओ का इजलास मुनक़्क़िद होगा, जिसमें इंडिया के वज़ीर ख़ारिजा एस जयशंकर भी शिरकत करेंगे। लेकिन वो वाज़ेह कर चुके हैं कि इस दौरे के दौरान पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात ज़ेर गुफ्तगू नहीं आएंगे।
Omar Abdullah इससे मुतल्लिक एक सवाल का जवाब देते हुए कहते हैं कि बातचीत नहीं होगी, लेकिन इंडियन वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान जा रहे हैं। एक छोटी शुरुआत है, कल तक वो जाने को भी तैयार नहीं थे। ये एक छोटा ही कदम सही, लेकिन सही सिमत की जानिब है। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर में पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का तीन रोज़ा जिरगा सनीचर की सपहर से शुरू हो गया है और ज़िला खैबर में इस वक्त जिरगे का मुकाम एक खैमा बस्ती का मंजर पेश कर रहा है। बीबीसी के नामा निगार अजीज़ुल्लाह खान के मुताबिक जिरगे के आगाज़ पर पीटीएम के सरबराह मंजूर पश्तीन ने स्क्रीन पर अदाद शुमार पेश किए, जिनमें माजी से लेकर अब तक के पश्तून इलाकों में उनके मुताबिक रवां रखे गए मुजालिम पर उन्होंने रोशनी डाली और कहा कि हमें मुत्तफिक होकर एक होकर फैसला करना चाहिए।
اوس هم حکم وشي ولا د دې خاورې نه چې د چا هم استل غواړي پنځه ګنټې ټایم یې نه پې لګي. په دې.
जिरगे के मुकाम पर बड़ी तादाद में खैमे लगाए गए हैं और ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे पेशावर और ज़िला खैबर की सरहद पर एक तरह की खैमा बस्ती आबाद हो गई है। इन खैमों में पैंतालीस से ज़ायद खैमे ऐसे लगाए गए हैं जो बलोचिस्तान से लेकर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला के हैं, जबकि पैंतीस के करीब ऐसे खैमे हैं जिनमें सियासी जमातें, ट्रेडर्स, ताजर, ट्रांसपोर्टर्स समेत मुख्तलिफ लोग मौजूद हैं और ये तमाम इलाका खैमा बस्ती का मंजर पेश कर रहा है। अजीज़ुल्लाह खान ने जिरगे में आने वालों से रास्ते में दरपेश मुश्किलात पर बात की। जिरगे में आने वालों में बाज़ शुरका काफ़ी मुसीबतें झेलते हुए आए हैं, क्योंकि रास्ते बंद होने समेत मुख्तलिफ पाबंदियाँ आयद की गई हैं। वज़ीरिस्तान से आने वाले ज़्यादातर लोग पैदल चलकर आए, जिससे उनके पैरों में छाले पड़ गए। वज़ीरिस्तान से खैबर तक का रास्ता छिहत्तर किलोमीटर का बनता है। कई लोग वहां से डीआई खान से गाड़ियां लेकर भी आए। पीटीएम की मारूफ टोपी यहाँ पर मुतअद्दिद शुरका ने पहनी हुई है, जबकि बड़ी तादाद में लोगों ने मोबाइल फ़ोन उठा रखे हैं और हर लम्हा यादगार के तौर पर महफूज कर रहे हैं। यहाँ किताबों के कई स्टॉल्स मौजूद हैं और पश्तून कौम परस्ती के हवाले से किताबें भी मौजूद हैं जिन्हें ख़रीदा जा रहा है। यहाँ शुरका में ज़्यादातर नौजवान हैं, जबकि बुज़ुर्गों की भी बड़ी तादाद मौजूद है। तो गोया खैबर और पेशावर की सरहद पर एक पूरा शहर आबाद है। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जमात तहरीक इंसाफ ने पंद्रह अक्टूबर को इस्लामाबाद के डी चौक पर एहतजाज का ऐलान किया है। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि वफाकी दारुल हुकूमत में एस सी ओ के इजलास के दौरान शरपसंद अनासर को रखना डालने का मौका नहीं मिलेगा। तहरीक इंसाफ की तरफ से जारी किए गए एक बयान के मुताबिक तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया है कि अगर इमरान खान तक फौरी रसाई नहीं दी जाती तो इस्लामाबाद में पंद्रह अक्टूबर को पूरा पाकिस्तान पहुंचेगा और पंजाब में जारी तमाम एहतजाज मुअख्खर कर दिए जाएंगे।
ख्याल रहे कि इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए वजारत उज़्मा से बेदखली के बाद से कई मुकदमात का सामना है और वो फ़िलहाल अडियाला जेल में कैद हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पी टी आई के एहतजाज की काल को पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कड़ी करार दिया है और कहा है कि एस सी ओ इजलास के दौरान हम मुल्क को यरगमाल बनने नहीं देंगे।
पाकिस्तान को जो है हम किसी एक शख्स का या उसके हवारियों का हॉस्टेज नहीं बनने देंगे, यरगमाल नहीं बनने देंगे। इक़्तिदार तो आनी जानी चीज़ होती है, इक़्तिदार जो है वो पाकिस्तानी आवाम की जो है अमानत है, किसी की मीरास नहीं है कि इमरान खान जो है इक़्तिदार से महरूम हो गया है तो आप नौ मई बर्पा कर दें।
वाज़ेह रहे कि एस सी ओ इजलास की सिक्योरिटी के लिए इस्लामाबाद में सत्रह अक्टूबर तक फ़ौज तैनात की गई है और पाकिस्तान के सूबा पंजाब के मजीद पाँच अजला में फौरी तौर पर दफ़ा एक सौ चवालीस नाफिज कर दी गई है, जिसके तहत हर किस्म के सियासी इज्तिमाआत, धरने, जलसे, एहतजाज और ऐसी तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। हुकाम के मुताबिक दफ़ा एक सौ चवालीस के नफाज का मकसद इस्लामाबाद में मुनक़्क़िद होने वाले शंघाई तआवुन तंजीम के सरबराही इजलास को महफूज बनाना है। इसलिए रावलपिंडी में भी सियासी इज्तिमाआत, धरने, जलसे, मुजाहरे, एहतजाज समेत तमाम सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने डी चौक पर एहतजाज केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की बहनों अलीमा खान और उज़्मा खान के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी है और उन्हें जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत की जानिब से तवानाई के शोबे में मुल्क में बिजली पैदा करने वाले पांच कारखानों यानी इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर यानी आई पी पीज़ के साथ मुआहदे ख़त्म करने का ऐलान किया गया है। मुआहदे ख़त्म होने का ये ऐलान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करते हुए किया, जिसमें उन्होंने काबीना के अरकान को बताया कि मुल्क में आई पी पीज़ के साथ बिजली पैदा करने और उसकी ख़रीदारी के लिए किए जाने वाले मुआहदों के सिलसिले में पांच कंपनियों के साथ मुआहदे ख़त्म करने के लिए काम का आगाज़ कर दिया गया है। पाकिस्तान में बिजली पैदा करने वाली इन कंपनियों के साथ किए गए मुआहदे उस वक्त से ज़ेर बहस हैं जब गुज़िश्ता निगरान काबीना में वज़ीर तिजारत व दाखिला गौहर एजाज़ की जानिब से सोशल मीडिया पर पोस्ट किए गए एक पैगाम में उन मुआहदों पर कैपेसिटी पेमेंट की मद में अदा की जाने वाली रकूम पर तनकीद की गई थी, जो कई सौ अरब रुपए बनती है। पाकिस्तान में गुज़िश्ता दो तीन बरसों में बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, मगर हुकूमत के मुताबिक ये इजाफा बैनुल अक़वामी मालियाती फंड यानी आई एम एफ की शराइत के तहत किया गया। ताहम इसके साथ कैपेसिटी पेमेंट की वजह से बिजली सार्फिन से बिजली की खपत से ज़्यादा बिल वसूल करने की शिकायत भी मंजर आम पर आई हैं। अवामी सतह पर तनकीद के बाद मौजूदा हुकूमत की जानिब से आई पी पीज़ के साथ माजी में किए गए मुआहदों पर नज़र सानी के लिए एक टास्क फोर्स तश्कील दी गई।
जिसने गुज़िश्ता दिनों हुकूमत को अपनी सिफारशात से आगाह किया, जिसके बाद वज़ीर आज़म की जानिब से पाँच आई पी पीज़ के साथ मुआहदे ख़त्म होने का ऐलान किया गया। हुकूमत की जानिब से जिन पाँच बिजली बनाने वाली कंपनियों के साथ मुआहदे ख़त्म होने का ऐलान किया गया है, उनमें हबको power company, Lal Pir power company, Rosh power, Saba power plant और अटलस पावर प्लांट शामिल हैं। इन पाँच पावर प्लांट्स की बिजली की मजमूई पैदावारी सलाहियत दो हज़ार चार सौ मेगावाट है। सरकारी हुकाम के मुताबिक इन कंपनियों से मुआहिदों के खात्मे के बाद इन पावर प्लांट्स को कैपेसिटी पेमेंट की अदायगी नहीं की जाएगी। वाज़ेह रहे कि इन कंपनियों के साथ किए गए हुकूमती मुआहिदे एक से दो साल की मुद्दत में ख़त्म होने वाले थे। अब बड़ा सवाल ये है कि क्या हुकूमत की जानिब से पाँच आई पी पी से मुआहिदों से खात्मे के बाद क्या आवाम के लिए बिजली की कीमत कम होगी और क्या इससे हुकूमत को कई सौ अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट की अदायगी में बचत होगी, जिसका बोझ सार्फिन को बर्दाश्त करना पड़ता है। वाकफान हाल का कहना है,
अभी जो ये पांच ख़त्म हो चुकी हैं, इनसे तो खुर्रम हुसैन साहब के मुताबिक सिर्फ इकहत्तर पैसे का फ़र्क आया है पर यूनिट, लेकिन इसके अलावा जो ख़त्म होने जा रही हैं उसमें पाँच रुपये का और फ़र्क पड़ेगा। और शायद अगर ये री निगोशिएट कर पाते हैं चाइनीज़ आईपीपीज़ के साथ तो इवेंचुअली दस रुपये का भी पर यूनिट फ़र्क पड़े।
पाकिस्तान को मौजूदा माली साल में दो हज़ार अरब रुपए से जायद की कैपेसिटी पेमेंट पावर कंपनियों को अदा करनी है। आफिया मलिक ने इस सिलसिले में बताया कि पांच कंपनियों के मुआहिदों के खात्मे के बाद कैपेसिटी पेमेंट की मद में कोई रिलीफ नहीं मिलेगा, क्योंकि जिन पांच कंपनियों के मुआहिदे ख़त्म हुए हैं उनकी मुद्दत मुआहिदा वैसे भी अगले डेढ़ दो सालों में ख़त्म होने वाले थे। उन्होंने कहा कि सन उन्नीस सौ चौरानवे, सन दो हज़ार और सन दो हज़ार छह की पावर पॉलिसियों के तहत जो पावर प्लांट्स लगे थे उनकी तादाद छियालीस थी, जिसका मतलब है कि पांच कंपनियों के मुआहिदों के खात्मे के बाद इकतालीस कंपनियां रह जाएंगी। इसके अलावा सन दो हज़ार पंद्रह में लगने वाले पावर प्लांट्स भी हैं और हुकूमत के अपने हाइडल और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स अलग से मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि इस मुआहिदे के खात्मे से कैपेसिटी पेमेंट में कोई काबिल ज़िक्र कमी नहीं आएगी और ना ही सार्फिन के बिजली के बिलों में कोई ख़ास कमी आएगी। पाकिस्तान के सूबा सिंध के शहर कराची के एक शहरी ने बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले इंसानी हकूक़ की कारकुन और लापता बलोचों के लिए एहतजाजी मार्च की क़यादत करने वाली माह रंग बलोच के ख़िलाफ़ मुल्क में बदअमनी फैलाने के इल्ज़ाम के तहत मुकदमा दर्ज करवाया है। इस एफ आई आर में इल्ज़ाम आयद किया गया है कि माह रंग बलोच और उनके साथी पढ़े लिखे मर्द ख़वातीन को वरगला कर नामालूम मुकामात पर पनाह देने के बाद सिक्योरिटी इदारों पर इल्ज़ामात लगाकर संगीन नौइयत की धमकियाँ देते और हमारे इंसाफ के ऐवानों में इन इदारों को नीचा दिखाने की नाकाम कोशिश करते हैं। दरख्वास्त गुजार ने इल्ज़ाम आयद किया कि इस तरह के किरदार पड़ोसी मुल्क के दुश्मन अनासरों के मुकम्मल राब्तों में हैं और उनकी ईमा और फंडिंग से आए रोज़ हमारे मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और शाहराहों पर धरने देने का सिलसिला शुरू कर रखा है। एफ आई आर में इल्ज़ाम है कि बलोचिस्तान के पढ़े लिखे नौजवानों, मर्द व ख़वातीन को रोशन मुस्तकबिल का झांसा देकर उन्हें वरगलाया जा रहा है और इस सिलसिले में ख़ास तौर पर गैर बलोचों की बलोचिस्तान में आमदोरफ्त को रोकने की कोशिश की जा रही है। दूसरे इलाकों से बलोचिस्तान जाने वाले मजदूरों को कत्ल कर दिया जाता है और फिर इसका इल्ज़ाम रियासत पर डालने की कोशिश की जाती है ताकि मुल्क में अनारकी फैले और रियासत के लिए लोगों के दिलों में नफरत पैदा हो। एफ आई आर में माहरंग बलोच को नामजद करके दावा किया गया है कि वो अपनी रैलियों में जत्थों की शक्ल में दहशत गर्दों को शहरों तक लाई हैं और वो बआसानी हसास जगहों की रैकी करते हैं और हमले करवाते हैं। अपने खिलाफ एफ आई आर पर रद्द अमल में बीबीसी से बात करते हुए माहरंग बलोच का कहना है कि ऐसा तमाम सियासी कारकुनों और इंसानी हुकूक के कारकुनों को दीवार से लगाने के लिए किया जाता है। माहरंग बलोच का कहना था कि ये सब हमें बैनुल अक़वामी सतह पर पहचान मिलने के बाद हमें मकसद से हटाने और डराने की एक बोगस कोशिश है। उनका कहना था कि मेरा पासपोर्ट छीने जाने पर मेरी एफ आई आर दर्ज नहीं की गई, लेकिन उल्टा मुझ पर एफ आई आर दर्ज की गई। माहरंग बलोच का कहना है कि उन्हें टाइम्स मैगजीन की जानिब से बाअसर ख़वातीन में शामिल किए जाने की तकरीब में शिरकत के लिए जाने से रोका गया है। उनके मुताबिक कराची एयरपोर्ट पर उन्हें परवाज़ में सवार नहीं होने दिया गया, जहां पहले उन्हें ये कहा गया कि उनका वीज़ा वैलिड नहीं, ताहम बाद में बताया गया कि उन्हें सफ़र की इजाज़त नहीं। माहरंग बलोच का इल्ज़ाम है कि एयरपोर्ट से वापसी पर रास्ते में पुलिस की जानिब से उनकी गाड़ी रोकी गई और उनसे उनका पासपोर्ट ले लिया गया, जो अब तक वापस नहीं किया गया है।
पुलिस ने जो है ना इंतहाई गैर इंसानी रवैया इख्तियार किया। इसके साथ एजेंसी के अफराद भी शामिल थे। मेरा पासपोर्ट छीना गया मुझसे, मेरा फ़ोन मुझसे छीना गया और उसके बाद जब मैं एफ आई आर दर्ज करने पुलिस स्टेशन गई तो उन्होंने एफ आई आर दर्ज करने से मुकम्मल तौर पर इनकार किया, जो मेरे ख्याल से हर शहरी का बुनियादी हक है कि अगर उस पर कोई असॉल्ट होता है तो पुलिस उसकी एफ आई आर इब्तदाई रिपोर्ट जो है ना वो ज़रूर दर्ज करे। उसके बाद केस कोर्ट में जाता है और कोर्ट ही साबित करती है कि कौन कसूरवार था या नहीं था। तो अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इस मुल्क में जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसको भी जमा करने का इख्तियार बलोचों को नहीं है।
दुनिया का सबसे ज़्यादा मारूफ अमन का नोबेल इनाम जापानी जौहरी बम हमलों में बच जाने वाले अफराद की तंजीम निहोन हिदानक्यो को दे दिया गया है।
The Norwegian Nobel Committee.
Has decided
A grassroots movement of atomic bomb survivors from Hiroshima and Nagasaki won the Nobel Peace Prize on Friday.
Nihon Hidankyo.
ये तंजीम सन 1956 में हिरोशिमा और नागासाकी में एटम बॉम्ब हमलों में बच जाने वाले अफराद ने बनाई थी और नॉर्वे की नोबेल कमेटी ने दुनिया को जौहरी हथियारों से पाक करने में निहोन हिदांकियों की कोशिशों को तस्लीम किया है। नोबेल कमेटी के सरबराह का कहना है कि निहोन हिदांकियों ने जौहरी हथियारों की बुराई को सामने लाने में अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने जापानी तंजीम की तारीफ करते हुए कहा कि इसकी जानिब से एटम बॉम्ब हमलों को अपनी आंखों से देखने वाले अफराद की गवाहियों का अच्छा इस्तेमाल किया गया है और ये यकीनी बनाने की कोशिश की गई है कि जौहरी हथियार कभी दोबारा इस्तेमाल ना हों। निहोन हिदांकियों के शरीक सरबराह नीमाकी ने जापान में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि ऐसा हो जाएगा। गुज़िश्ता बरस अमन का नोबेल इनाम ईरान में इंसानी हुकूक के लिए काम करने वाली कारकुन नरगिस मोहम्मदी को दिया गया था। याद रहे कि अमन का नोबेल इनाम नोबेल पीस प्राइज़ उस शख्स को दिया जाता है जिसने मुल्कों के दरमियान रफाकत बढ़ाने, मुस्तकिल फ़ौजें ख़त्म या कम करने और अमन के क़याम और फ़रोग़ के लिए सबसे ज़्यादा या बेहतरीन काम किया हो। ख्याल रहे 6 अगस्त 1945 में अमेरिका ने हिरोशिमा में यूरेनियम बम गिराया था और इस हमले में तकरीबन एक लाख चालीस हज़ार अफराद हलाक हुए थे। इसके तीन दिन बाद एक और एटम बम नागासाकी पर गिराया गया। इसके दो हफ्तों बाद जापान ने हथियार डाल दिए और दूसरी जंग अजीम अपने इख्तिताम को पहुंची। साल 2024 में अमन के नोबेल इनाम के दो सौ छियासी उम्मीदवार थे, सतानवे शख्सियात और नवासी तंजीमें शामिल थीं। मगर सवाल ये है कि इस तंजीम के इनामात इतने मोतबर क्यों हैं और माजी में इन्हें किस किस ने जीता है। नोबेल उस इनामात के सिलसिले का नाम है जिसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स, तिब, अदब और अमन जैसे शोबों में अवार्ड्स दिए जाते हैं। ये स्वीडन की कारोबारी शख्सियत अल्फ्रेड नोबेल का बयान है जिन्होंने डायनामाइट यानी बारूद ईजाद किया था। उन्होंने अपने तकरीबन तमाम असासे ये इनामात देने के लिए एक फंड में जमा कराए थे। साल 1901 में पहली मर्तबा नोबेल इनाम तकसीम किए गए थे और सन 1968 में स्वीडन के मरकजी बैंक ने इसमें इकोनॉमिक साइंसेस के इनाम को भी शामिल किया था। नोबेल की वेबसाइट के मुताबिक 1901 से 2024 तक अल्फ्रेड नोबेल की याद में नौ सौ तिहत्तर अफराद और 28 इदारों को नोबेल इनामात से नवाजा जा चुका है। सिर्फ दो अफराद फ्रांसीसी मुसन्निफ पॉल सार्तर और वियतनाम के रहनुमा डक थू ने नोबेल इनाम कबूल करने से इनकार किया था। फिजिक्स, केमिस्ट्री, तिब, अदब और मुआशी साइंसेस के नोबेल इनामात स्वीडन के शहर स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, जबकि अमन के नोबेल इनाम का इंतखाब नॉर्वे में किया जाता है। नॉर्वे की पार्लियामान की जानिब से इस कमेटी में पाँच अरकान तैनात किए जाते हैं और ये अवार्ड दारुल हुकूमत ओस्लो में दिया जाता है। हर इनाम जीतने वालों को तीन चीज़ें मिलती हैं। नंबर एक, नोबेल डिप्लोमा, ये नायाब फन पारे होते हैं। नंबर दो, नोबेल मेडल या तमगा, जिनके अलग अलग डिज़ाइन होते हैं, और एक करोड़ स्वीडिश क्रोना, जो फिलहाल तकरीबन छियानवे हजार अमरीकी डॉलर्स बनते हैं। एक इनाम के लिए एक से ज़्यादा अफराद होने की सूरत में इनामी रकम को तकसीम किया जाता है और पैसे वसूल करने के लिए उन्हें एक लेक्चर भी देना पड़ता है। हवाई जहाज़ बनाने वाली कंपनी बोइंग का कहना है कि वो अपनी अफरादी कुव्वत के दसवें हिस्से की कटौती कर रहा है, जिससे सत्रह हजार मुलाजमतें कम होगी। कंपनी का कहना है कि इससे पैदावार में ताखीर हो सकती है क्योंकि वो अपने कारोबारी मसाइल से निमट रही है। चीफ एग्जीक्यूटिव केली ने अमले को एक ईमेल में कहा कि एग्जीक्यूटिव मैनेजर्स और मुलाजमीन की नौकरियां खतरे में हैं। ये खबर एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब बोइंग अपने तैयारों के मयार के बारे में अमले की हड़ताल और बढ़ते हुए खदशात से नबर्द आजमा है। मिस्टर केली ने ईमेल में कहा कि कंपनी आने वाले महीनों में अपने मुलाजमीन की तादाद में कमी करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि हमारे कारोबार की हालत और मुस्तकबिल की बहाली के लिए सख्त इकदामात की ज़रूरत है। मुलाजमतों में कटौती के साथ साथ कंपनी अपने ट्रिपल सेवन एक्स की पैदावार में भी ताखीर कर रही है, जिसकी वजह हमें तरक्की में दरपेश चैलेंजेस के साथ साथ फ्लाइट टेस्ट के तातुल और जारी काम की बंदिश है, जो कई हफ्तों से जारी हड़ताल के बाइस है। उन्होंने कहा कि हमने सार्फिन को इतला दी है कि अब हम 2026 में पहली डिलीवरी कर पाएंगे। बोइंग में यूनियन की एक माह से जारी हड़ताल मुतनाज़ा हो गई है क्योंकि तकरीबन तैंतीस हजार मुलाजमीन ने बेहतर तनख्वाह के पैकेज का मुतालबा किया है। आलमी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी एस एंड पी ने बोइंग को क्रेडिट वॉच पर डाल दिया है, जो इस बात का इशारा है कि अगर हड़ताल ख़त्म होती है तो वो हवाई जहाज़ बनाने वाली कंपनी की दर्जा बंदी को कम कर सकते हैं। कंपनी जनवरी के एक वाक़े के बाद पहले ही कांग्रेस की जांच के दायरे में थी, जिसके दौरान एक खराबी की वजह से बोइंग 737 मैक्स जेट का पैनल उड़ान भरने के फौरन बाद फट गया था। बोइंग के उस वक्त के चीफ एग्जीक्यूटिव का कहना था कि कंपनी अपनी गलती तस्लीम कर रही है। इंडिया के आलमी शोहरत याफ्ता बिजनेस टाइकून रतन टाटा की वफात के बाद उनके सौतेले भाई नोएल टाटा को टाटा ट्रस्ट का नया सरबराह बनाया गया है। टाटा ट्रस्ट कंपनी की रफाई शाख है, जिसके पास इंडिया के सबसे बड़े कारोबारी ग्रुपों में से एक टाटा सन्स के छियासठ फीसद हिस्से हैं। इसकी सालाना आमदनी सौ अरब डॉलर से ज़्यादा है। सतासठ साला नोएल टाटा रतन के वालिद नवाल टाटा और सिमोन टाटा के बेटे हैं। वो टाटा ट्रस्ट समेत टाटा की कई कंपनियों के बोर्ड में शामिल हैं और अब इसके खैराती इदारों की क़यादत करेंगे।
वो टाटा इंटरनेशनल लिमिटेड, वोल्टास और टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन के चेयरमैन और टाटा स्टील और टाइटन कंपनी लिमिटेड के वाइस चेयरमैन भी हैं। वो टाटा की बड़े पैमाने पर मलबूसात की रिटेल कंपनी ट्रेंट लिमिटेड के सरबराह भी हैं। 2014 में उनकी क़यादत में आने के बाद से कंपनी ने ज़बरदस्त तरक्की पाई। ये कंपनी वेस्ट साइड, जोडियो और उत्सा जैसे इंतहाई कामयाब फैशन और लाइफ स्टाइल रिटेल फॉर्मेट्स चलाती है। सन 2010 से 2021 तक नोएल टाटा ने ग्रुप की आलमी ट्रेडिंग और डिस्ट्रीब्यूशन फर्म टाटा इंटरनेशनल चलाई, जिसकी आमदनी उस दौरान 50 करोड़ डॉलर से बढ़कर 3 अरब डॉलर तक पहुंच गई। जुमे को टाटा ट्रस्ट ने एक बयान में कहा कि उसने मुत्तफ़िका तौर पर नोएल टाटा को अपना चेयरमैन मुंतखब किया है। नोएल टाटा ने कहा कि वो बहुत फ़ख्र महसूस कर रहे हैं और वो अपने भाई की विरासत को आगे ले जाने के मुंतज़िर हैं। इक्यानवे साल साइंसदान जेफरी हिंटन और जॉन हॉपफील्ड ने मशीन लर्निंग के शोबे में खिदमात पर फिजिक्स का नोबेल इनाम जीत लिया है। बरतानवी कैनेडियन अकाडेमिक हिंटन, जिन्हें मसनूई ज़हानत का गॉड फादर भी कहा जाता है, ने अवार्ड जीतने पर हैरत का इजहार किया है। सन 2023 में हिंटन ने गूगल से इस्तीफ़ा दे दिया था और वो एक अरसे से इस हवाले से खबरदार कर रहे हैं कि मशीनें जल्द इंसानों से ज़्यादा ज़हीन हो जाएंगी। Royal Swedish Academy of Sciences की जानिब से स्टॉकहोम में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोनों साइंसदानों के लिए इस अवार्ड का ऐलान किया गया है।
Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the 2024 Nobel Prize in Physics to John Hopfield, Princeton University, USA, and Geoffrey Hinton, University of Toronto, Canada, for foundational discoveries and inventions that enable machine learning with artificial neural networks.
सामीन, मशीन लर्निंग को मसनूई ज़हानत की बुनियाद समझा जाता है क्योंकि ये किसी भी मशीन को मालूमात पैदा करने के लिए तरबियत देती है। आज हम मुतअद्दिद टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल सिर्फ मशीन लर्निंग के बायस ही कर पा रहे हैं, जैसे इंटरनेट पर हम कैसे सर्च करते हैं और अपने फ़ोन्स पर तसावीर कैसे एडिट करते हैं। इस ऐलान के चंद लम्हों बाद अकेडमी से बात करते हुए हिंटन ने कहा कि मुझे मालूम नहीं था कि ये होने वाला है, मैं बहुत हैरान हूँ। अकेडमी की जानिब से उन अहम एप्लीकेशन के बारे में बताया गया जो इन दो साइंसदानों की जानिब से प्रोग्राम की गई थी, जिनमें से कुछ ऐसी भी हैं जो क्लाइमेट मॉडल्स, सोलर सेल्स और तिब्बी शोबे में तसावीर का जायज़ा लेने के लिए बनाई गई थी। हिंटन की न्यूरल नेटवर्क तहकीक के बाइस ही मौजूदा ए आई निज़ाम जैसे चैट जी पी टी की बुनियाद पड़ी थी। मसनूई ज़हानत के शोबे में न्यूरल नेटवर्क्स ऐसे निज़ाम होते हैं जो मालूमात का जायज़ा लेने और उससे सीखने में इंसानी दिमाग से मुमासलत रखते हैं और इनके बाइस मसनूई ज़हानत को तजर्बे से सीखने का मौका मिलता है जैसे इंसानों को होता है और इसे डीप लर्निंग कहा जाता है।
पाकिस्तान के सूबा सिंध के सूबाई दारुल हुकूमत कराची से ताल्लुक़ रखने वाली जुनेरा और उनकी दो बहनों ने एक ऐसे काम को कारोबार बनाया है जो शायद हर घर में ही होता है। ये बहनें फटे पुराने कपड़ों से ऐसे फ़न पारे तख्लीक देती हैं जिनकी मांग अब पाकिस्तान से बाहर से भी होने लगी है। नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफज़ई से लेकर कोक स्टूडियो पाकिस्तान के आर्टिस्ट तक इनके ख़रीदारों में शामिल हैं। जुनेरा, अनोशे और हीरा अंसारी के हाथों से तख्लीक करदा मसनूआत देखकर कोई ये अंदाज़ा ही नहीं लगा सकता कि इनमें इस्तेमाल होने वाला बुनियादी सामान ऐसी अशिया और कपड़ों पर मुश्तमिल है जो लोग कचरे के साथ कूड़े में फेंक दिया करते हैं या फिर कबाड़ियों को बेच देते हैं। हकीकत में ये बहनें फटे पुराने कपड़ों और ऐसे ही इस्तेमाल शुदा अशिया की मदद से खूबसूरत और दिलफरेब कपड़े और जूते डिज़ाइन करती हैं, जो उनके लिए ज़रिया आमदन तो है ही, लेकिन साथ ही साथ उनके इस्तेमाल करदा तरीका माहौलियाती एतबार से भी फ़ायदा मंद है। और सामीन, बुलेटिन के आखिर में एक दिलचस्प खबर। सामीन, मक्खी तो आप सब लोगों ने देखी होगी। आप जानते हैं कि वो पैरों के बल चल सकती है, उड़ सकती है और नर मक्खी तो मादा मक्खी का दिल जीतने के लिए प्यार भरे गीत भी गा सकती है। मगर आप ये नहीं जानते कि ये सब वो कैसे करती है। ये सब एक ऐसे दिमाग की मदद से मुमकिन होता है जो सुई की नोक से भी छोटा होता है। पहली बार साइंसदानों ने तहकीक के दौरान मक्खी के सुई की नोक से छोटे दिमाग में मौजूद एक लाख तीस हज़ार खुलियों की शक्ल, मुकाम और हत्ता के मक्खी के दिमाग में मौजूद पाँच करोड़ से ज़्यादा कनेक्शन यानी राब्तों की गैर मामूली निशानदेही की है। ये किसी भी हशरात के दिमाग का किया गया अब तक का सबसे तफसीली साइंसी जायज़ा है, जिसे माहिरीन ने इंसानी दिमाग को समझने के अमल में एक बड़ी पेशरफ्त करार दिया है। मक्खी के दिमाग पर तहकीक करने वाली टीम के सरबराह का दावा है कि इस साइंसी जायजे से सोचने के अमल से मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात मालूम होंगी। कैम्ब्रिज की लेबोरेटरी ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की मेडिकल रिसर्च काउंसिल ने बीबीसी को बताया है कि फ़िलहाल हम इस बात से ला इल्म हैं कि हम सब के दिमाग में मौजूद खुलियों का नेटवर्क एक दूसरे से राब्ता करने में कैसे मदद फराहम करता है, इस निज़ाम में सिग्नल कैसे चलते हैं जिनसे हम किसी का चेहरा पहचान सकते हैं, किसी की आवाज़ सुन सकते हैं। मक्खी के दिमाग का नक्शा हैरान कुन है, जो दरअसल इंसानी दिमाग को भी समझने में मदद फराहम करेगा। इंसानी दिमाग में मौजूद खुलियों को न्यूरॉन कहा जाता है। याद रहे कि इंसानी दिमाग में न्यूरॉन की तादाद मक्खी के दिमाग में मौजूद खुलियों से कहीं ज़्यादा है। तो अहम सवाल ये है कि फिर एक मक्खी का दिमाग साइंसदानों को इंसानी सोच के अमल को समझने में कैसे मदद देगा? इस सवाल का जवाब मक्खी के दिमाग की साख्त और शक्ल में पोशीदा है। ताहम इन तमाम कामों की सलाहियत रखने वाला इतना छोटा कंप्यूटर तैयार करना जदीद साइंस के बस की बात नहीं है।
प्रिंसटन यूनिवर्सिटी की डॉक्टर माला इस तहकीक में शामिल थी। उनका कहना है कि कुनक्टोम के साइंसी नाम वाली वायरिंग की तस्वीर न्यूरो साइंसदान के लिए नहायत अहम होगी। जो मुहक्किकीन ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि एक सेहतमंद दिमाग कैसे काम करता है, उनको इससे मदद मिलेगी। हम उम्मीद करते हैं कि मुस्तकबिल में ये मुमकिन हो सकेगा कि हम मुवाज़ना कर सकेंगे कि हमारे दिमाग में जब कुछ ख़राब हो जाता है तो क्या होता है।
Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sairbeen.
ZBC Sairbeen.